Hi guys, welcome back to distance between. जैसा कि अभी तक मैंने मलेशिया के ऊपर दो वीडियो बनाए हैं। पहला वीडियो जो मैंने बनाया है वो है मलेशिया का क्या बजट और आइटनरी हो सकती है, और दूसरा वीडियो जो मैंने कवर किया है वो है मलेशिया जाने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा। तीसरा वीडियो ये मैं कवर कर रहा हूँ मलेशिया का आप वीज़ा, tourist visa कैसे बनवा सकते हैं। गाइस, मलेशिया में आपको जाने से पहले टूरिस्ट वीज़ा लेना होता है। वहाँ पे वीज़ा ऑन अराइवल की फैसिलिटी नहीं है, तो इसके लिए आपको वहाँ पहुँचने से पहले वीज़ा के लिए अप्लाई करना होगा। तो इसका प्रोसेस इजी है, आप ऑनलाइन घर बैठे इसको अप्लाई कर सकते हैं और वीज़ा आसानी से आप पा सकते हैं और तुरंत आपको वीज़ा मिल जाता है। इसके अलावा आप अपनी एजेंट की फ़ीस बचा सकते हैं और काफ़ी सस्ते में आप अपना टूरिस्ट वीज़ा बनवा सकते हैं। तो आज बात करेंगे इसके बारे में कि आप मलेशिया का tourist visa कैसे बनवा सकते हैं। गाइस, मलेशिया के लिए दो तरह के tourist visa बनते हैं। पहला जो वीज़ा बनता है वो ई वीज़ा बनता है और दूसरा जो है वो E N T R I visa है। पहले बात करते हैं ई वीज़ा के बारे में। ई वीज़ा की जो फैसिलिटी है वो इंडियन नेशनल्स को पंद्रह अप्रैल दो हज़ार सोलह से मिलना शुरू हुई है। इस वीज़ा की फैसिलिटी ये है कि आप इससे सिंगल एंट्री भी कर सकते हैं और मल्टीपल एंट्री भी कर सकते हैं। सिंगल एंट्री का मतलब ये होता है कि आप दिल्ली से कुआलालंपुर जा रहे हैं और कुआलालंपुर से वापस आ जा रहे हैं, आपके वीज़ा ख़त्म। बट मल्टीपल एंट्री में आपको बेनिफिट ये होता है कि आप दिल्ली से कुआलालंपुर गए और फिर कुआलालंपुर से वापस दिल्ली आए और फिर दिल्ली से कुआलालंपुर गए और आप फिर वापस दिल्ली आए, तो आप कई बार एंट्री कर सकते हैं, ये बेनिफिट होता है। इसके अलावा जो इसकी ड्यूरेशन हो सकती है, आप स्टे जो कर सकते हैं वहाँ पे, वो लगभग तीस दिन के लिए आप मलेशिया में रुक सकते हैं हर एंट्री में। और जो इसकी वीज़ा फ़ी है वो लगभग पच्चीस डॉलर है प्रोसेसिंग फ़ीस। वीज़ा फ़ी जो है वो लगभग ग्यारह सौ पचास रुपये है। इसके अलावा जो आपका इसमें वैलिडिटी होती है वो लगभग तीन महीने की होती है। मतलब आप आज अगर वीज़ा लेते हैं तो आप अगले तीन महीने के पीरियड में बीच में कभी भी आप यहाँ से जर्नी कर सकते हैं। और इसका प्रोसेसिंग टाइम जो होता है आपका लगभग अड़तालीस घंटे में आपको वीज़ा मिल जाता है। अब बात करते हैं E N T R I visa. E N T R I visa सभी इंडियन नागरिक अप्लाई कर सकते हैं और जो इंडियंस बाहर रह रहे हैं, इंडियन नेशनल है वो बाहर रह रहे हैं, अब्रॉड में रह रहे हैं, वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो फैसिलिटी स्टार्ट हुई है ये दस अप्रैल दो हज़ार अठारह से स्टार्ट हुई है और इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह तक ये फैसिलिटी रहेगी, बट ये ड्यूरेशन बढ़ती रहती है, तो इसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है, ये आप चेक कर सकते हैं। और जो Indian national via Brunei, थाईलैंड या फिर सिंगापुर होते हुए आ रहे हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सपोज़ आप दिल्ली से वाया सिंगापुर होते हुए या फिर आप जा रहे हैं थाईलैंड होते हुए, ब्रुनेई होते हुए जा रहे हैं तो और कुआलालंपुर पहुंच रहे हैं, मतलब मलेशिया में किसी भी जगह पे पहुंच रहे हैं, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इन तीनों कंट्री के अलावा किसी और कंट्री के थ्रू आते हैं तो आपको ई वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा। इसकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस होती है वो बीस डॉलर है और वीज़ा फ़ीस फ्री है, मतलब आपका लगभग पंद्रह सौ रुपये में आपका काम हो जाता है, पंद्रह सोलह सौ रुपये में आपको वीज़ा मिल जाता है। और ये इस वीज़ा से आप पंद्रह दिन के लिए मलेशिया में रुक सकते हैं। ये सिंगल एंट्री के लिए होता है, मतलब आप एक बार गए और वापस आ गए, बस सिंगल एंट्री के लिए होता है। और तीन महीने के लिए वैलिडिटी होती है, मतलब कि आज आपने अप्लाई किया तो तीन महीने आगे तक आप उस पीरियड में कभी भी यहाँ से जा सकते हैं मलेशिया। और इसके अलावा जो अप्रूवल होता है इसका तुरंत अप्रूवल हो जाता है और आपके मेल पर ये तुरंत आ जाती है। तो बहुत ही फैसिलिटी आपको इसमें मिल जाती है, बहुत ही आसानी से ये वीज़ा आप अप्लाई भी कर सकते हैं और ईज़िली ये वीज़ा आप ले भी सकते हैं। गाइस, मलेशिया का जो वीज़ा आपको मेल पे आता है वो केवल इनफ नहीं होता है कि आपके पास वो आ गया और अप्रूव हो गए, ये अप्रूव नहीं होता है, ये आपके पास आ जाता है मेल पे, उसके बाद आप लेके जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे अप्रूव होता है। बट कोई परेशानी की बात नहीं है, आप सिंपली आपका वहाँ पे जो भी मेल पे आता है वो फाइनल होता है और वहाँ पे आपका अप्रूव हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। इसके अलावा आप जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो वो देखते हैं, आपकी फ़ाइल चेक करते हैं, डॉक्यूमेंट्स आपके चेक करते हैं, तब अप्रूव करते हैं। डॉक्यूमेंट्स आपको क्या रखने होंगे? डॉक्यूमेंट्स आपको सबसे पहले रखना होगा आपका पासपोर्ट होना चाहिए ऑब्वियसली। इसके अलावा आपके पास फ़ोटो होनी चाहिए अपनी, और आपके पास एकोमोडेशन की डिटेल होनी चाहिए, जहाँ पे भी आप रुक रहे हैं वो डिटेल होनी चाहिए, और राउंड ट्रिप की आपकी फ़्लाइट की टिकट होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास ई वीज़ा का जो आपको मेल पे आया नोट या फिर E N T R I आपने अप्लाई किया है तो वो नोट होना चाहिए, और सफिशिएंट फंड होना चाहिए। सफिशिएंट मीन्स कुछ भी फंड हो सकता है आपका वहाँ पे, मतलब आप अपनी वहाँ पे लिविंग कॉस्ट आप अपनी उठा सको इतनी होनी चाहिए। बीस हज़ार तीस हज़ार इतना तो बंदा लेके जाता है जब भी वहाँ पे जाएगा तो। तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। और अब बात करते हैं ये अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको विंडो मलेशिया डॉट माई पे जाके आपको अप्लाई करना होगा। वहाँ पे आपको सबसे पहले अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको ई वीज़ा और E N T R I visa के लिए अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा। जो भी आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं उसको अप्लाई कर सकते हैं। जो भी फर्स्ट टाइम जा रहे हैं या फिर फिफ्टीन डेज़ के लिए आप जा रहे हैं तो आप E N T R I visa के लिए ही अप्लाई करें, वो इजी होता है आपके लिए और उसमें आपको पैसे भी कम लगते हैं, तो उसके लिए अप्लाई करें। और पंद्रह दिन के लिए जा रहे हैं तो ऑब्वियसली यहीं आप वीज़ा करें सिंगल एंट्री के लिए, और आपके पैसे भी इसमें कम लग रहे हैं। इसके अलावा ये आप करने के बाद आपको उसमें अपलोड करने पड़ते हैं डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स आपको जो पहला करना पड़ेगा, पासपोर्ट की आपको कॉपी करनी पड़ेगी अपलोड। सेकंड आपको फ़ोटो अपलोड करनी पड़ेगी। इसके अलावा आपकी जो फ़्लाइट टिकट, आपकी रिटर्न टिकट, राउंड ट्रिप की टिकट होनी चाहिए। और फिर उसके बाद आप जहाँ पे भी रह रहे हैं उसकी आपको डिटेल फिल करनी पड़ेगी। तो ये सारी डिटेल डालने के बाद आपका वीज़ा तैयार हो जाता है। अगर ई वीज़ा है तो अड़तालीस घंटे लगते हैं आपके मेल पे आने पे, और अगर E N T R I visa है तो आपको वो तुरंत आपके मेल पे आपको पेमेंट करते ही आ जाता है। तो ये फील जो डिटेल्स हैं वो फिल करते हैं आप जैसे ही आपके पास पेमेंट करते हैं और फिर उसके बाद वीज़ा आपका तैयार हो जाता है। तो ये आज मेरी डिटेल थी इसके ऊपर कैसे आप मलेशिया का टूरिस्ट वीज़ा बनवा सकते हैं। कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछें, उसको रिजॉल्व करने की कोशिश किया जाएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को। मेक श्योर अपने नेचर को क्लीन करें। आज के लिए इतना ही था। Thank you friend.